Hello friend, welcome back to my channel. आज मई की नौ तारीख है और ये समय अडेनियम जैसे हार्डी पौधों को ग्रो करने के लिए एक परफेक्ट टाइम है। इस समय मेरे अडेनियम के पौधों में एक हैवी फ्लावरिंग निकल कर आई है। हालांकि मेरे पास अडेनियम के पंद्रह पौधे हैं और अभी इन दो पौधों में ही फ्लावरिंग स्टार्ट हुई है, फिर भी बाकी पौधों में अभी काफ़ी कलियां बन चुकी हैं। जल्द ही सभी पौधों में फ्लावरिंग स्टार्ट हो जाएगी। अडेनियम के पौधों का जो मेन ग्रोइंग सीजन रहता है वो गर्मियों का रहता है। इनमें अप्रैल से लेकर लगभग नवंबर के महीने तक काफ़ी ज़्यादा क्वांटिटी में फ्लावरिंग होती है। इसके बाद जैसे जैसे मौसम में ठंडक आती है, इन पौधों का रेस्टिंग पीरियड स्टार्ट हो जाता है और फिर सर्दियों में ये पौधे फूल भी नहीं देते और अपनी सभी पत्तियों को भी गिरा देते हैं। मैंने फरवरी की एंड में इन पौधों की हार्ड प्रूनिंग की थी और इनकी मिट्टी में नए fertilizer भी मिलाए थे, जिस कारण इन पौधों में इस समय एक हैवी फ्लावरिंग देखने को मिल रही है। अडेनियम के पौधों से बंचेज में फूल लेने के लिए साल में एक बार इनकी अच्छी से प्रूनिंग करना और इनकी मिट्टी में नई fertilizer मिलाना बेहद ज़रूरी है। अगर आपने इन पौधों की प्रूनिंग नहीं की है और इनकी मिट्टी में नए fertilizer नहीं मिलाए हैं तो भी ये अप्रैल के महीने से ही फ्लावरिंग स्टार्ट कर देते हैं। लेकिन उस कंडीशन में जो भी फूल आते हैं वो इस तरह गुच्छों में आने के बजाय प्लांट की टिप वाली ब्रांचेज पर ही आते हैं और पौधे देखने में भी ज़्यादा सुंदर नहीं लगते। और कभी-कभी कलियों के खिलने से पहले ही गिर जाने की प्रॉब्लम भी पौधों में सामने आती है। इसलिए इन पौधों की साल में एक बार रिपोर्टिंग और प्रूनिंग ज़रूर कीजिए। अडेनियम के लिए fertilizer की बात करें तो इन पौधों के लिए जो सबसे अच्छा fertilizer मुझे लगा है वो है बोन मील और वर्मी कंपोस्ट का मिक्सर। मैंने अपने सभी अडेनियम के पौधों में बोन मील और वर्मी कंपोस्ट के मिक्सर का यूज़ किया था और इन दोनों fertilizer का रिजल्ट कितना अच्छा निकल कर आया है ये आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। किसी भी अडेनियम के पौधों में बड ड्रॉप यानी कि कलियों के खिलने से पहले गिरने जैसी कोई भी प्रॉब्लम सामने नहीं आई है और सभी कलियां फूलों में बदल चुकी हैं। वर्मी कंपोस्ट और बोन मील दोनों ऑर्गेनिक fertilizer हैं और आजकल सीड शॉप में दोनों fertilizer इजीली अवेलेबल भी रहते हैं। अगर आपको बोन मील सीड शॉप में नहीं मिल पाती तो आप इस fertilizer को ऑनलाइन भी ट्राई कर सकते हैं। क्वांटिटी की बात करूं तो आप एक चम्मच के आसपास बोन मील और 50 ग्राम के आसपास वर्मी कंपोस्ट को एक गमले में यूज़ कीजिए। बाकी सॉइल मिक्सचर में आप बस मोटी सैंड या रेत का यूज़ कीजिए। मैंने अपने सभी अडेनियम के पौधों में मिट्टी का बिल्कुल भी यूज़ नहीं किया है। इन पौधों को मैंने बस sand, vermi compost, bone meal और फंजीसाइड के मिक्सचर में ही ग्रो किया है और इसका कितना अच्छा रिजल्ट निकल कर आया है ये आप देख ही सकते हैं। कुछ लोग इसके सॉइल मिक्सचर में कोकोपीट को मिलाने को लेकर भी कुछ कन्फ्यूजन में रहते हैं। उन साथियों के लिए बता दूं कि कोकोपीट मॉइस्चर को होल्ड करती है, जिसे आप गर्मियों के और पौधों के लिए यूज़ कर सकते हैं। लेकिन अडेनियम में कोकोपीट को अवॉइड ही करें तो ज़्यादा बेटर है, क्योंकि अडेनियम जैसे हार्डी पौधे बस एक ही कारण से ख़राब होते हैं, वह है मॉइस्चर के कारण, रूट रॉट यानी कि जड़ों का सड़ना।
कोकोपीट में लगे एडीनियम के पौधे बरसात तक ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं करते, लेकिन जुलाई या अगस्त के महीने जब लगातार बारिश पड़ती है तो कोकोपीट के एक्स्ट्रा मॉइस्चर के कारण ये पौधे ख़राब होने लगते हैं और फिर सर्दियों में जाकर ही हमको प्लांट के ख़राब होने के बारे में पता चल पाता है। इसलिए इन पौधों के सॉइल मिक्सर में कोकोपीट को अवॉइड ही करें तो ज़्यादा बेटर है। बाकी अगर लोकेशन की बात की जाए तो ये पौधे दिन भर की धूप में ग्रो किए जाते हैं। इन पौधों को आप घर की छत पर भी ग्रो कर सकते हैं। लगभग छः घंटे की धूप वाली जगह पर ग्रो करने से एडीनियम में सबसे ज़्यादा फ्लावरिंग होती है। मैंने अपने सभी एडीनियम के पौधों को प्लास्टिक के गमलों में ग्रो किया है, लेकिन जो साथी gardening में नए हैं वो इन पौधों को मिट्टी के गमलों में ग्रो करें और एक ऐसा गमला इन पौधों के लिए यूज़ करें जो गहराई में कम हो और चौड़ाई में ज़्यादा हो। मिट्टी के गमलों की सरफेस में छोटे छोटे पोर्स होते हैं, जिससे पानी का इवेपोरेशन फास्ट होता है। और अगर कभी-कभी गलती से पानी ज़्यादा भी पड़ गया हो तो मिट्टी के गमले में लगे एडीनियम के पौधे ख़राब नहीं होते। पानी देने की बात की जाए तो मैं आजकल इन पौधों में एक दिन छोड़कर पानी दे रहा हूँ, क्योंकि ये पौधे दिन भर की धूप में बाहर आउटडोर कंडीशन में ही रहते हैं, इसलिए पानी की कमी से इनका कॉर्टेक्स भी सिंक कर जाता है। तो ऐसा नहीं है कि ये डेजर्ट का पौधा है करके हम इनकी पानी की रिक्वायरमेंट कम कर दें। एडीनियम के पौधों को भी और पौधों की तरह ही सफिशिएंट पानी की ज़रूरत रहती है। तो फ्रेंड, ये थी एडीनियम के पौधे से रिलेटेड कुछ important care tips. I hope कि आज के इस छोटे से वीडियो से आपको कुछ ना कुछ हेल्प ज़रूर मिली होगी। इस वीडियो से रिलेटेड किसी भी क्वेश्चन के लिए या फिर अपनी ओर से किसी भी सुझाव के लिए कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर शेयर कीजिएगा। अभी के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक देखते रहिए gardening with RPJ. Thanks and happy gardening.